Shelve का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Shelve का इस्तेमाल noun और verb दोनों तरीके से किया जा सकता है। noun के रूप में Shelve का अर्थ होता है तख्ता या ताक। इसके अलावा verb के रूप में Shelve का अर्थ होता है टालना, गाड़ना, स्थापित करना, हटाना, ताक पर रखना, दफन करना, मुलतवी करना, बर्खास्त कर देना या ढालू होना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि विवाद को शांत करने के लिए यह कोशिश बेकार गई, तो आप कहेंगे this effort to shelve the dispute was quite in vain. This effort to shelve the dispute was quite in vain. या अगर आप ये कहना चाहें कि मुझे लगता है कि हम इसे कुछ समय के लिए टाल सकते हैं, तो आप कहेंगे I guess we can shelve that one for a while. I guess we can shelve that one for a while.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।